हाँ जी, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AJJU EDUCATION LIVE YouTube channel पर। जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दबा लीजिए बेल आइकन का बटन, जिससे आने वाले वीडियो के बारे में आप सभी को पता चल सके सबसे पहले। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं ELECTRICIAN THEORY का MOST IMPORTANT TEST 123 नंबर। इससे पहले हम 122 टेस्ट कंप्लीट कर चुके हैं, जिस भी स्टूडेंट ने अभी तक नहीं देखे देख सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सभी टेस्ट के लिंक दिए गए हैं प्लेलिस्ट में। चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से, बने रहिएगा इस वीडियो के अंत तक। पहला हमारा क्वेश्चन है power factor correction sub station consist of, यानी शक्ति गुणक शोधक होता है वो उप स्टेशन में दिष्टकारी होते हैं, या इन्वर्टर होते हैं, या तुल्यकालिक संगनित्र होता है, या ट्रांसफॉर्मर्स होते हैं। तो बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा? शक्ति गुणक शोधक उप स्टेशन में क्या होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी सिंक्रोनस कंडेंसर होते हैं। यानी उपकेंद्रों में शक्ति गुणक सुधार के लिए तुल्यकालिक संगनित्र का उपयोग किया जाता है। अति उत्तेजित तुल्यकालिक मोटरों का प्रयोग करके शक्ति गुणक को घटने से रोका जा सकता है, क्योंकि तुल्यकालिक मोटर के शक्ति गुणक को यानी उत्तेजन जिसको बोलते हैं, एक्साइटेशन को बोला जाता है, तो उसके द्वारा पश्चगामी से अग्रगामी तक परिवर्तित किया जा सकता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दो नंबर, किसी पावर सिस्टम में संस्थापन यानी इंस्टॉलेशन को किफायती और वांछनीय बनाने के लिए उसके शक्ति गुणांक को कहां तक सुधारना होगा? जीरो या इकाई या इकाई से कम या अग्रणी पक्ष पर इकाई से अधिक। तो बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी लेस देन यूनिटी। यानी किसी भी पावर सिस्टम में संस्थापन को किफायती और वांछनीय बनाने के लिए उसके शक्ति गुणांक को इकाई से कुछ कम तक सुधारना चाहिए। पावर सिस्टम का शक्ति गुणांक निम्न होने से कुछ हानियां होती है, जैसा कि शक्ति गुणांक के कम होने से धारा का मान बढ़ जाता है। कैसे बढ़ता है? तो आई एक बटा में कोस फाई के। और दूसरा होता है केवीए रेटिंग में वृद्धि हो जाती है, क्योंकि केवीए समानुपाती एक बटा कोस फाई के। और तीसरा होता है स्थिर केवीए पर शक्ति गुणांक के घटने से केडब्ल्यू का मान भी घट जाता है, क्योंकि केडब्ल्यू समानुपाती होता है कोस फाई के होता है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है तीन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा संचरण लाइनों के लिए एक स्थिर क्षतिपूर्ति युक्ति नहीं है? Synchronous motor, shunt reactor, shunt capacitor या सीरीज कैपेसिटर। बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा? Which of the following is not a static compensation equipment for transmission lines?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, सिंक्रोनस मोटर। थोड़ा ध्यान से सुन लीजिए, स्टैटिक कंपेंसेटर वे होते हैं जिनमें कोई भी रोटेटिंग भाग नहीं होते हैं और इन्हें सर्ज प्रतिबाधा कंपेंसेशन के लिए उपयोग किया जाता है और इसका उपयोग लोड क्षतिपूर्ति जैसे लोड कंपनसेशन के लिए भी किया जा सकता है, जैसे शंट रिएक्टर हो गया, शंट कैपेसिटर हो गया, सीरीज कैपेसिटर हो गया। सिंक्रोनस मोटर में रोटेटिंग भाग होता है, इसलिए यह स्टैटिक कंपनसेटर नहीं होती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है चार नंबर। अब बात आती है when the electric power transfer to the load is maximum the efficiency of power transfer is, यानी जब स्थानांतरित विद्युत शक्ति किसी भार या लोड में अधिकतम हो तो विद्युत शक्ति के स्थानांतरण की जो दक्षता होती है वो क्या होगी? 0.25, 0.75, 0.5 या 1। बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, 0.5 होगी। यानी जब स्थानांतरित विद्युत शक्ति किसी भी भार में अधिकतम हो तो विद्युत शक्ति की स्थानांतरण की दक्षता है वो 0.5 होगी, क्योंकि हमेशा जो संचरण दक्षता होती है वो होती है नीटा बराबर में आर जो लोड होता है वो बटा में आर लोड प्लस जो रेजिस्टेंस सोर्स का होता है वो। समझ में आ गया होगा आप सभी को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है पांच नंबर। अब बात आती है at time of peak load a power system needs, चरम भार के समय शक्ति तंत्र को आवश्यकता होती है पश्चगामी भार अंतःक्षेपित करने की, यानी इंजेक्शन ऑफ लैगिंग वार्स या इंजेक्टिंग ऑफ लीडिंग वार या none of A and B या both of A and B. बताइए कौन सा इसका राइट आंसर होगा। चरम भार के समय शक्ति तंत्र को आवश्यकता किसकी होती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, यानी injection of lagging wires. Next हमारा क्वेश्चन है छह नंबर। अब बात आती है निम्न में से किससे संचरण दक्षता यानी TRANSMISSION इफिशियंसी बढ़ती है? वोल्टता और शक्ति गुणांक दोनों में वृद्धि के कारण, या वोल्टता और शक्ति गुणांक दोनों में कमी के कारण, या वोल्टता में वृद्धि होगी परंतु शक्ति में या पावर में पावर गुणांक में कमी होगी, या वोल्टता में कमी होगी परंतु शक्ति गुणांक में वृद्धि होगी। बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा। निम्न में से किससे संचरण दक्षता बढ़ती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, यानी increase in both voltage and power factor, यानी दोनों जब बढ़ेंगे। तो यहाँ पे आपको नोट करना है क्योंकि ये बराबर में होते हैं आउटपुट वोल्टेज ओ वी बटा में इनपुट वोल्टेज बराबर में होता है इफिशियंसी। समझे आगे होगा आप सभी को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सात नंबर। अब बताते हैं the recovery voltage will be maximum for power factor of, किस शक्ति गुणांक के लिए पुनरुत्थान वोल्टता अधिकतम होगी? जीरो, जीरो पॉइंट पांच, जीरो पॉइंट सात जीरो सात या यूनिटी, जिसको एक बोला जाता है। तो बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, यानी जीरो। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है आठ नंबर। अब बताती है power factor can be improved by, यानी पावर फैक्टर का निम्न के द्वारा सुधार कर सकते हैं, सिंक्रोनस MACHINE के द्वारा या स्टेटकॉम या स्टैटिक वार कंपेंसेटर या ऑल ऑफ अबोव। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी इन तीनों के द्वारा किया जाता है, यानी ये तीनों पावर फैक्टर को सुधारने के लिए प्रयोग में लिए जाते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है नौ नंबर। अब बताती है the maximum value of power factor, शक्ति गुणक की अधिकतम सीमा क्या होती है? जीरो पॉइंट पांच, एक या एक पॉइंट पांच या दो पॉइंट जीरो। ये FAMOUS QUESTION है, काफी बार एग्जाम से पूछा गया है। तो दोस्तों हमेशा पावर फैक्टर की जो मैक्सिमम वैल्यू होती है वो होती है एक, यानी यूनिटी। वोल्टेज तथा धारा के बीच के कोण के कोसिन को पावर फैक्टर बोला जाता है, ये तो आपको पता होगा। और पावर फैक्टर बराबर होता है पी एफ बराबर में आर बटा में जेड। और दूसरा इसका सूत्र होता है पावर फैक्टर बराबर में एक्चुअल पावर बटा में एपरेंट पावर। समझे आगे होगा आप सभी को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दस नंबर। अब बात आती है the power factor will be leading in case of, power factor निम्न में से किस स्थिति में अग्रणी होगा? इंडक्शन हीटिंग में या रेजिस्टेंस हीटिंग में या डाई इलेक्ट्रिक हीटिंग में या इलेक्ट्रिक आर्क हीटिंग में। ये FAMOUS QUESTION है, इसको रट लेना भाई, बार बार एग्जाम से पूछा जाता है, चाहे इलेक्ट्रिशियन बेस पे कोई भी वैकेंसी आए। पावर फैक्टर निम्न में से किस स्थिति में अग्रणी होगा, यानी लीडिंग लेगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी डाई इलेक्ट्रिक हीटिंग के कारण। डाई इलेक्ट्रिक हीटिंग में पावर फैक्टर लीडिंग होता है, जबकि इंडक्शन हीटिंग में पावर फैक्टर लेगिंग होता है। ये भी नोट कर लेना, जो इंडक्शन हीटिंग होती है उसमें पावर फैक्टर हमेशा लेगिंग होगा। डाई इलेक्ट्रिक हीटिंग का प्रयोग अधातुओं जैसे लकड़ी, प्लास्टिक, चाइना और मिट्टी, कांच, टाइलों आदि के लिए किया जाता है। पैरावैद्युतिक तापन में 10 से 30 मेगा साइकिल्स की आवृत्ति 20 किलोवाट की वोल्टता प्रयोग की जाती है, यानी 10 से 30 मेगा साइकिल्स यानी चक्कर।
और उसकी आवृत्ति 20 किलो वोल्ट की वोल्टता प्रयोग की जाती है, 20,000 वोल्ट तक की वोल्टता। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों 11 नंबर। अब बात आती है stepping up of voltage during transmission is done to. Transmission के मध्य वोल्टेज को स्टेप अप किया जाता है इंक्रीज एफिशिएंट पावर ट्रांसफर या मैक्सिमम पावर ट्रांसफर या टू रिड्यूस TRANSMISSION लॉसेस या टू रिड्यूस वोल्टेज लॉसेस। यानी TRANSMISSION के मध्य वोल्टेज को स्टेप अप किया जाता है, कैसे किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी TRANSMISSION हानि को कम करने के लिए, to reduce TRANSMISSION losses. Next हमारा क्वेश्चन है 12 number, which of the following is used for power factor improvement in transmission line. पारेषण लाइन में शक्ति गुणांक सुधारने के लिए निम्न में से कौन सा प्रयोग किया जाता है? त्रिकला प्रेरण मोटर या शून्य भार पर चलते हुए अति उत्तेजित त्रिकला तुल्यकालिक मोटर या त्रिकला जो एसी मोटर होती है जिसको प्रत्यावर्ती धारा श्रेणी मोटर बोलते हैं, या चोक। बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा? पारेषण लाइन में शक्ति गुणांक सुधारने के लिए निम्न में से कौन सा प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा B, an over excited three phase synchronous motor running on no load, जब वो शून्य भार पर चलते हुए अति उत्तेजित त्रिकला तुल्यकालिक मोटर होगी, क्योंकि औद्योगिक क्षेत्र में प्रेरण मोटरों के स्थान पर अति उत्तेजित तुल्यकालिक मोटरों का प्रयोग करके शक्ति गुणांक को घटने से रोका जा सकता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 13 number, the positive sequence reactance will be equal to negative sequence reactance in case of. Positive sequence या रिएक्टेंस बराबर होगा जब नेगेटिव सीक्वेंस रिएक्टेंस के ट्रांसफार्मर के लिए या कोई नहीं, या जनरेटर के लिए या मोटर के लिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ट्रांसफार्मर के लिए, ए ऑप्शन, क्योंकि ट्रांसफार्मर एक हमेशा स्टेटिक डिवाइस माना जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 14 नंबर। अब बात आती है phase modifiers in AC transmission lines are. AC पारेषण लाइन में पहले चरण संशोधक हैं तुल्यकालिक MACHINE के, प्रेरण MACHINE के, डीसी MACHINE के या ट्रांसफार्मर के। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सिंक्रोनस MACHINE के, यानी एसी पारेषण लाइन में फेज मॉडिफायर के रूप में तुल्यकालिक MACHINE का उपयोग में लाया जाता है, जिससे कि तुल्यकालिक कंडेंसर बोला जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 15 नंबर। अब बात आती है which of the following capacitor is suitable for compensation of harm, harmonic and reactive powers. निम्न में से कौन सा संधारित्र हार्मोनिक और प्रतिक्रिया शक्ति के क्षतिपूर्ति के लिए उपयुक्त होता है? कौन सा होता है दोस्तों? माइका संधारित्र, ग्लास संधारित्र या पॉलीप्रोपिलीन संधारित्र या इलेक्ट्रोलाइटिक संधारित्र। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर।
तो आज की क्लास आपको कितने परसेंट अच्छी लगी, इस क्वेश्चन का आंसर सभी को देना है, सौ परसेंट, पचहत्तर परसेंट या पचास परसेंट या जीरो परसेंट। कमेंट में टाइप करके बताइए। धन्यवाद दोस्तों आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए। आप सभी का प्यार इसी प्रकार से बना रहे AJJU EDUCATION LIVE YouTube channel के साथ। जो भी नया स्टूडेंट है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि उन सभी को इन क्लासेस के बारे में पता चल सके जो डेली Live TEST होते हैं। और इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए वीडियो को, ताकि हमारा भी हौसला बढ़े, हम भी आपके लिए बेहतरीन क्लासेस और बेहतरीन क्वेश्चंस अपडेट करते रहें। धन्यवाद दोस्तों, आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम। AJJU EDUCATION LIVE YouTube channel के सभी लिंक्स फॉलो कीजिए जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, प्लेलिस्ट वगैरह। और साथ में आप हमें सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम, फेसबुक और टेलीग्राम और व्हाट्सएप के चैनल ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि आपको न्यू अपडेट्स मिलते रहें। अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक दे रखा है इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, चेक कर लीजिए अच्छे से। धन्यवाद दोस्तों, आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।